hibiscus यानी गुड़हल plant से लगातार फूल लेने के लिए मैं plant में देती हूँ लगातार फर्टिलाइज़र। गुड़हल plant में Organic fertilizer का इस्तेमाल करती हूँ, इसलिए हर 10 से 15 दिन के गैप में हमको फर्टिलाइज़र देना ही पड़ता है। अगर plant में बहुत सारा फूल खिलाना चाहते हो तो आपको भी ये जो फर्टिलाइज़र का शेड्यूल इसको मेंटेन करना है। गुड़हल plant में लगातार फूल लेने के लिए फर्टिलाइज़र में दो चीज़ आपको देना ही पड़ता है। कौन सा दो चीज़ वीडियो में डिस्कस करूंगी और इस फर्टिलाइज़र के साथ ऐड करके plant में आपको डाल के भी दिखाऊंगी। जो फर्टिलाइज़र आज का वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ऐसे तो आप हर कोई plant में दे सकते हो, पर मेरे पास ज़्यादा plant है इसलिए मैं plant का एक ग्रुप बना के फर्टिलाइज़र दे देती हूँ। जैसे जिस दिन hibiscus plant में मैं फर्टिलाइज़र देती हूँ उस दिन सारा hibiscus plant में देती हूँ। रोज़ plant के लिए मैं एक ग्रुप बना लेती हूँ, उस दिन सिर्फ रोज़ plant के लिए फर्टिलाइज़र देती हूँ। तो इस तरह इस प्रोसेस में फॉलो करती हूँ तो garden में जितना सारा plant है, छोटा बड़ा सब plant में फर्टिलाइज़र मिल ही जाता है। अप्रैल का मंथ चल रहे हैं और गर्मी बहुत ही बढ़ गए हैं, तो आपको hibiscus plant में पानी यानी वाटरिंग बहुत ही अच्छे से करना है। मेरा plant में तो दो बार देना ही पड़ता है। तो आप भी आपका hibiscus plant में सॉइल ज़रूर आप चेक करिए कि सॉइल ज़्यादा ड्राई तो नहीं हो रहे हैं, तो आपको पानी का विशेष ध्यान रखना है, खास करके जब आपका plant में कलियां बनना स्टार्ट हो गए कि कलियां ऑलरेडी खिलना स्टार्ट कर दिया है। hibiscus plant में आप ही का जो टाइम है, जो टेम्परेचर है, इस टाइम आपका plant में कलियां तो बनना ही चाहिए, फूल खिलना ही चाहिए। पर plant में कलियां बनने में कोई प्रॉब्लम हो रहे हैं तो hibiscus plant को आप अच्छे तरीके से धूप दीजिए। देसी hibiscus को आप पूरा दिन का धूप में रखिए और हाइब्रिड hibiscus को आप हाफ डे दीजिए, क्योंकि हाइब्रिड hibiscus plant को पूरा दिन का धूप का ज़रूरत नहीं है। अप्रैल मई जून का बात कर रही हूँ, विंटर सीजन में तो आपको हाइब्रिड hibiscus plant को पूरा दिन का धूप देना है। आपका hibiscus plant में अभी तक कलियां नहीं बन पाए हैं तो आप ज़रूर आप कोई अच्छा इंसेक्टिसाइड का इस्तेमाल करिए। कभी कभार plant में कीड़ा लग जाता है, हमको दिखता नहीं है, खास करके hibiscus plant में एकदम tips में छोटा कीड़ा लग जाता है, मिलीबग भी लगता ही लगता है, एफिड्स भी लगता है। तो इसके लिए hibiscus plant में कलियां बन नहीं पाता है, कलियां बनने से पहले ही झड़ जाता है। जो इंसेक्ट है वो कट कर देते हैं, इसलिए कलियां झड़ जाता है। तो hibiscus plant में अभी अप्रैल का मंथ में अभी तक कोई कलियां नहीं बन पा रहे हैं, तो आप plant को हर हफ्ता इंसेक्टिसाइड से स्प्रे करते रहिए। आने वाला बहुत ही तपती गर्मी में और अभी तक आप hibiscus plant में एक काम आप ज़रूर करा करिए।
वो क्या है, hibiscus plant को आप दोनों टाइम शावरिंग करा दीजिए। इससे plant कीड़ा से भी बचा रहेगा, plant अच्छा से खाना भी बना पाएगा, क्योंकि plant का जो लीव्स है बहुत ही साफ रहेगा, क्लीन रहेगा। आपका hibiscus plant में अभी तक कलियां नहीं बने और एक रीज़न हो सकता है कि आपका hibiscus plant का सॉइल एल्कलिन हो गए हैं। hibiscus plant का सॉइल थोड़ा सा एसिडिक आपको रखना चाहिए। तो आज का फर्टिलाइज़र में ऐसा कुछ मैं मिलाऊंगी नहीं कि plant का सॉइल एसिडिक रहे, क्योंकि आज का ये जो फर्टिलाइज़र है मैं जस्ट इसको इस्तेमाल करने से पहले सात दिन पहले plant का मिट्टी को अच्छे से गुड़ाई करके कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल किया था और कुछ plant में तो मैंने यूज़ करा हुआ टी लीव्स का इस्तेमाल किया है। तो ये दोनों चीज़ें plant का सॉइल को एसिडिक बना देते हैं। तो अभी तक आप सॉइल में ऐसे कोई फर्टिलाइज़र इस्तेमाल नहीं किए हो कि आपका hibiscus का सॉइल एसिडिक बने। तो आज का ये जो फर्टिलाइज़र है इसके साथ आप एक टीस्पून कॉफ़ी पाउडर मिला के plant का सॉइल में आपको देना ही है। और आप कॉफ़ी पाउडर नहीं देना चाहते हो तो थोड़ा सा चाय का पत्ती आप plant का सॉइल में ऐड कर दीजिए। और भी तरह तरह के Organic चीज़ मिलता है जो hibiscus plant का सॉइल को एसिडिक बना देते हैं। पर ये जो दो चीज़ का नाम आपको बताई, चाय का पत्ती और कॉफ़ी पाउडर, ये तो हमारा घर पे किचन में होता ही होता है। garden में देखिए कितना सारा hibiscus का फ्लावर खिल रहे हैं, बर्ड्स कलिया का संख्या भी देखिए कितना सारा है। आप काउंट ही नहीं कर सकते हो कि hibiscus plant में कितना सारा कलिया बन गए हैं, कितना सारा फूल खिल रहे हैं। सिर्फ एक ही plant आपको नहीं दिखा रही हूँ, मेरा plant hibiscus का plant जिस जगह पे है उसी जगह पे जाके आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि मैं hibiscus plant का जगह चेंज नहीं करती हूँ। और एक वीडियो में, पहला वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया था, गुड़हल plant का जगह मैं कभी चेंज नहीं करती हूँ। मेरा हमेशा एक ही जगह पे गुड़हल का plant लगा के रखी हूँ। गमले में मेरा गुड़हल का plant है तभी भी एक ही जगह पे ही फिक्स्ड है। आप देखेंगे हमेशा जब भी मैं आपको plant दिखाऊंगी आप सेम लोकेशन ही देख पाएंगे। तो एक रीज़न होता है कि hibiscus plant को जब हम बार बार लोकेशन चेंज कर देते हैं उसके कारण में भी hibiscus plant में स्ट्रेस आ जाता है और बर्ड्स नहीं बन पाता है। तो चलिए आज का फर्टिलाइज़र आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और फर्टिलाइज़र शेयर करने से पहले और एक इम्पॉर्टेंट बात आपके साथ डिस्कस करना चाहती हूँ कि फ्रेंड्स, अभी तक आपका plant में कलियाँ नहीं बन पा रहे हैं, इसका और एक रीज़न हो सकता है आपका plant में पोटेशियम फर्टिलाइज़र का कमी और माइक्रो न्यूट्रिएंट का कमी। तो hibiscus यानी गुड़हल plant में अच्छा से फूल लेने के लिए कि कलियाँ लेके आने के लिए दो चीज़ आपको ज़रूर देना है, एक तो पोटेशियम और एक है माइक्रो न्यूट्रिएंट। तो चलिए आज का फर्टिलाइज़र आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस फर्टिलाइज़र में सब कुछ मैंने डाल दिया है।
और एक्स्ट्रा कुछ भी आपको डालने का ज़रूरत नहीं है। तो देखिए, पहले आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये जो लिक्विड आप देख रहे हो, लिक्विड फर्टिलाइज़र मैंने दो दिन में बना लिया इसको, क्योंकि अभी गर्मी है, आपको ज़्यादा दिन तक नहीं रखना है तो बहुत ही ज़्यादा स्मेल आता है। और फर्टिलाइज़र काफ़ी दिन रखने के बाद यूज़ करने के टाइम कोई कोई फर्टिलाइज़र एसिडिक भी बन जाता है। तो जितना नाप आप इस फर्टिलाइज़र रेडी करने के लिए आपको इस्तेमाल करना है, आप जब plant में इस्तेमाल करना है आपको डाइल्यूट करना है पानी के साथ one S to three ratio पे, यानी जिस नाप पे आप इस फर्टिलाइज़र को ले लिए होंगे उसी सेम नाप पे आपको तीन गुना पानी उसके साथ मिला के तभी plant में इस्तेमाल करना है। तो पहले आपको दिखा देती हूँ ये जो भिगो के मैंने इस्तेमाल किया है क्या क्या चीज़ इस फर्टिलाइज़र में है। तो सबसे पहले ये चीज़ आपको दिखा देती हूँ, उसके बाद एक एक करके आपको दिखाती हूँ कि और क्या चीज़ हमको इस फर्टिलाइज़र के साथ मिला के plant में इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले नाप आप देख लीजिए। देखिए मैंने इस पानी या इस लिक्विड फर्टिलाइज़र में डाला था काउ मैन्योर। कितना काउ मैन्योर आपको लेना है, आपको दो स्पून काउ मैन्योर लेना है। नाप आप ध्यान पे सुनिए। काउ मैन्योर यानी गोबर का खाद देखिए कितना सड़ा हुआ है और कितना कलर इसका देखिए ब्लैक कलर है, तो बहुत ही बढ़िया है। साथ में लेना है एक स्पून ये मस्टर्ड केक पाउडर। आपके पास सॉलिड फॉर्म में है तो एक छोटा सा टुकड़ा आप ले लीजिए इसका नाप के हिसाब से। साथ में देखिए छोटा छोटा ब्लैक कलर का जो आपको दाना दिख रहा है ये डीएपी के तरह लग रहे हैं, पर डीएपी नहीं है, ये है ऑर्गेनिक पोटाश। आज जो फर्टिलाइज़र आपके साथ शेयर कर रही हूँ कंप्लीट Organic fertilizer है। ऑर्गेनिक पोटाश भी हमको एक स्पून ले लेना है। और लास्ट में देखिए ये रखी हूँ मैंने नीम खली यानी नीम केक पाउडर। तो इस फर्टिलाइज़र में मैंने कोई चाय का पत्ती इस्तेमाल नहीं किया, कॉफ़ी का पाउडर इस्तेमाल नहीं किया है, क्योंकि ये दो चीज़ मैंने बहुत ही रिसेंटली plant में डाल चुकी हूँ। तो आपने अभी तक नहीं डाले हो तो आप जैसे मैंने पहले आपको बताई उसके हिसाब से plant में इस्तेमाल करिए। और देखिए इस फर्टिलाइज़र के साथ मैं मिला रही हूँ बनाना पील फर्टिलाइज़र। सिर्फ पानी पानी हमको ले लेना है, बनाना का जो छिलका का टुकड़ा है वो नहीं लेना है। अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक चीज़ बता देती हूँ, जब इस फर्टिलाइज़र को हम रेडी कर रहे हैं तो आप उस टाइम बनाना पील को छोटा-छोटा टुकड़ा करके एक साथ आपको भिगो के नहीं रखना है, क्योंकि ये जो बनाना पील है इसको हमको फेंकना है, इस फर्टिलाइज़र के साथ हमको मिला के नहीं देना है।
सिर्फ हमको पानी लेना है, यानी बनाना पील फर्टिलाइज़र का पानी इस्तेमाल करना है। अब देखिए बाकी जगह हम पानी से फिल कर रहे हैं। सेम रेशियो पे वन इस टू थ्री, यानी एक भाग फर्टिलाइज़र उसका तीन गुना पानी। तो देखिए इस तरीके से फर्टिलाइज़र अभी तक हमारा रेडी नहीं हुआ है। और एक चीज़ इसमें मिलाना बाकी है, तो उसको मिलाने से पहले जो फर्टिलाइज़र के साथ हम पानी मिला लिया इसको अच्छा से मिला लेते हैं। तो इस तरीके से अच्छा से डाइल्यूट करने के बाद दोनों चीज़ का हम इस्तेमाल करेंगे यहाँ पे सी वीड फर्टिलाइज़र। मेरे पास सी वीड लिक्विड है तो मैं लिक्विड फॉर्म ही इस्तेमाल कर रही हूँ। आपके पास ग्रैनुअल है तो एक स्पून आप जब इस फर्टिलाइज़र को भिगो के रखेंगे दो दिन के लिए, उस टाइम आप इस्तेमाल कर सकते हो। सीवीड जो लिक्विड है इस्तेमाल करने के आप बाद आपको पाँच मिनट वेट करना है और फर्टिलाइज़र को धीरे-धीरे हिलाते जाना है, यानी मिक्स करते जाना है। और देखिए धीरे-धीरे इसका कलर भी चेंज होते जा रहे हैं, एकदम ब्लैक होते जा रहे हैं। तो धीरे-धीरे ये फर्टिलाइज़र हमारा रेडी हो गए हैं। तो इस फर्टिलाइज़र में आप देखे होंगे पोटेशियम फर्टिलाइज़र मैं भरपूर मात्रा में दिया है। इस फर्टिलाइज़र में माइक्रो न्यूट्रिएंट का भी कमी नहीं होगा, क्योंकि जो सीवीड्स मैंने एक्सट्रैक्ट मिला है यहाँ पे, इसमें है भरपूर मात्रा में माइक्रो न्यूट्रिएंट। इसके अलावा जो हमने काउ मैन्योर इस्तेमाल किया है, जो मैं नीम खली इस्तेमाल किया है, दोनों में भी थोड़ा-थोड़ा मात्रा में माइक्रो न्यूट्रिएंट भी रहता है। तो बहुत ही बढ़िया ये फर्टिलाइज़र आपका गुड़हल का plant में हर कोई प्रॉब्लम को दूर करेगा। जो फूल ना आने का बहुत सारा प्रॉब्लम होता है hibiscus plant में, तो उस प्रॉब्लम को दूर करेगा और कलियां बढ़ने में भी मदद करेगा। और आपका plant में ऑलरेडी कलियां यानी बड्स बन चुका है तो काफ़ी बड्स लेके आएगा। आपका plant में hibiscus plant का tips में बड्स ख़त्म ही नहीं होगा। जब भी 10 से 15 दिन का गैप में मैं hibiscus plant में फर्टिलाइज़र देती हूँ, आपके साथ हमेशा ही शेयर करती हूँ। आप देखे होंगे कभी मैंने सेम fertilizer plant में नहीं दिया है, हमेशा घुमा फिरा के fertilizer plant में इस्तेमाल करती हूँ। और इसका क्या रिजल्ट रहता है, इसका क्या बेनिफिट plant में मिलता है, रिजल्ट तो आपके सामने ही है। आप देख रहे हो हर कोई plant में बहुत ही खूबसूरती के साथ plant में कलियां भी आपको दिखा दिया, आपको फूल भी दिखा रही हूँ। इस फर्टिलाइज़र को हर 10 दिन का गैप में आपका plant में ज़रूर इस्तेमाल करिए। साथ में जो की पॉइंट्स आपका hibiscus plant में फूल लाने के लिए डिस्कस किया है वीडियो का शुरुआत में, उसको भी आपको मेंटेन करना है। तो दोनों का कॉम्बिनेशन में ही hibiscus plant हेल्दी रहेगा, hibiscus plant में भरपूर मात्रा में कलियां भी बनते रहेगा। तो देखिए अब आपको एप्लीकेशन पार्ट दिखा रही हूँ। हर कोई hibiscus plant में मैं इस फर्टिलाइज़र को डाल दूंगी और hibiscus plant में 10 दिन के अंदर और कोई फर्टिलाइज़र डालने का ज़रूरत नहीं रहेगा।
तो इस फर्टिलाइज़र में जो काउ मैन्योर मैंने मिलाई वो दो स्पून मिलाई और बाकी सारा चीज़ मैंने एक स्पून करके मिलाते गई। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान पे रखना फ्रेंड्स, ऐसे जैसे मस्टर्ड केक मैंने लिया है उसको आपको दो स्पून नहीं लेना है, उसको भी आपको एक स्पून ही लेना है। और मैंने जो नाप बताई, आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा plant है कि आपके पास एक का दुक्का plant है तो उसके हिसाब से आप फर्टिलाइज़र का नाप फिक्स करिए और आपका plant में इस्तेमाल करते रहिए। वीडियो को लेके कोई प्रॉब्लम आए, कोई क्वेरी है तो आप ज़रूर मेरे को पूछ सकते हो। इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं, मिलते हैं और कोई नया इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करा करिए और मेरे साथ जुड़ने के लिए चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और जाने से पहले एक ज़रूरी बात, आपका hibiscus plant को लेके कोई प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो, आपका plant में कुछ भी प्रॉब्लम आए तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो। मैं ट्राई करूँगी आपका plant में कोई प्रॉब्लम ना आए, मेरे तरह ही आपका plant एकदम फूलों से भरा रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, फाइनली टाइम आए आज का वीडियो से विदा लेने के लिए। तो thank you friends, thanks for watching, happy gardening, good bye.